हेलो फ्रेंड, मैं आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही गुड न्यूज़ लेके आया हूँ अमेजॉन के रिगार्डिंग। जिनको ऐप्स बनाना नहीं आता है, the one who don't know to how to create apps, जिनको कोड की नॉलेज नहीं है, वो लोग भी ऐप बिल्ड कर सकते हैं। जी हाँ, अमेजॉन ने अभी Amazon Honeycode लॉन्च किया है दो दिन पहले ही, जिसमें आप बिल्ड कर सकते हैं वेब और mobile apps without writing any code. जी हाँ, करेक्ट। जिनको कोड नहीं आता है वो just simply drag and drops की मदद से बना सकते हैं और ये प्लेटफॉर्म बहुत ही बेनिफिट्स है। मैं इसको यूज़ कर चुका हूँ। मैं आज आपको दिखाने जा रहा हूँ आपको कैसे इसको बनाना है। Amazon Honeycode बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको गूगल डॉट कॉम में जाना है। गूगल डॉट कॉम में जाने के बाद आपको टाइप करना है builder dot honey code dot A W S. जी हाँ, आपको ये करना है। आपको उसके लिए कोई ए डब्ल्यू एस अकाउंट नहीं है तो आप क्रिएट कर सकते हो। पहले मैं दिखाता हूँ वो वेबसाइट दिखती कैसी है। मैंने उसको गूगल पे ये लिखा है builder dot honey code dot A W S. ये आपका होम स्क्रीन आ जाएगा उस पेज का। अगर आप रजिस्टर नहीं हो, आप फर्स्ट टाइम रजिस्टर कर रहे हो तो आपको क्रिएट वन पे क्लिक करना है। जी हाँ, बहुत ही सिंपल सा मेथड है। आपको क्रिएट वन में ये फॉर्म भरना है और आपका जस्ट लॉगिन मेथड हो जाएगा। आपको एक कोड आएगा जिसको आप वेरीफाई कर देना अपने ईमेल आईडी पे और आपको ये पोर्टल बन जाएगा। जी हाँ, अभी मैं आपको दिखाता हूँ लॉगिन करके इस पोर्टल पे और कैसी दिखती है ये पोर्टल और आप इसमें कैसे ऐप्स बना सकते हैं और उसको शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ बहुत ही बेहतरीन से। मैं लॉगिन हो रहा हूँ पोर्टल में, आप देख सकते हो ये पोर्टल खुल रहा है और इसका बहुत ही खूबसूरत सा लोगो है। अभी आप देख सकते हो ये मेरा अकाउंट है, इसको लॉगिन हो चुका है और इसमें मैंने ऑलरेडी दो बार ट्राई किया, इसलिए आपको ये मेथड दिख रहा है। बट मैं आपके लिए एक नया तो दिखाने जा रहा हूँ। आपको करना क्या है, पहली बार आप एप्लीकेशन क्रिएट कर रहे हो, then you have to click in the create workshop. Right corner में आपको दिख रहा होगा क्रिएट वर्कबुक, को आपको क्लिक करना है क्रिएट वर्कबुक में और यहाँ से स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच या आप टेम्पलेट यूज़ कर सकते हो। आप अगर स्क्रैच से बनाना चाहते हो, खुद से ड्रैग एंड ड्रॉप करना चाहते हो तो बहुत ही गुड है, बहुत ही बेहतरीन है ये ऑप्शन। लेकिन आपको कोई नॉलेज नहीं है और आप रीयूज़ करना चाहते हो और बहुत ही जल्द बनाना चाहते हो तो मैं तो बोलूँगा आप यूज़ अ टेम्पलेट पे जाना और आपको वहाँ पे दिखेगा बहुत सारे ऑप्शन। आह जी हाँ, यहाँ पे आपको ये मल्टीपल ऑप्शन दिख रहे हैं। आप इनमें से किसी भी टाइप के टेम्पलेट्स को सेलेक्ट करके बना सकते हैं। बट मैं अभी जा रहा हूँ सिंपली टू डू में। सिंपली टू डू में क्या होगा, बस कुछ टू डू लिस्ट होंगे मेरे, वो ऐप में दिखने चाहिए और वो टिकट है किए हैं या नहीं है वो होने चाहिए। ठीक, आप यहाँ देख सकते हो आपको मेरा सिंपली टू डू लिस्ट बन रहा है। टास्क मैंने ये होंगे उस पर, ये मेरे नाम है, ये मैंने ड्यू डेट है, डन है, डन है, मैंने इसमें डाल रखा है ड्यू लिस्ट, वो बाय डिफॉल्ट आते हैं, आप इसको चेंज कर सकते हो। आपको करना क्या है दोस्तों, ये आपका अभी टेबल स्क्रीन में इसलिए आपको ऐसे दिख रहा है राइट नाउ। आप टास्क मैं बना रहा हूँ तो टास्क मुझे ऐसे दिखेगा, रिमाइंडर ऑप्शन मेरे को जाना है तो यहाँ मेरे को दिख रहा है ऐसे के ऑप्शन में। आपको इस टेबल में सारा कुछ दिखेगा, आपको चेंजेस करना है। अगर मेरा डन हो जाए तो मेरा क्या होना चाहिए था, येस होना चाहिए था, नो होना चाहिए था, क्या आपको क्लिक करना है बिल्डर पे। पहले बिल्डर पे जाके आपको टू डू दिखेगा, आपको उसको क्लिक करना है। आप देख सकते हो आपके स्क्रीन, मेरे स्क्रीन पे एक ऐप के व्यू का फॉर्मेट आ चुका है और पे पहले से बाय डिफ़ॉल्ट कुछ चीज़ें बने हुए हैं जिसको आप हटा सकते हो, आप इसको चेंज कर सकते हो, आप इसको चेंज कर सकते हो, आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हो। ये जो इधर के तीन आपको दिख रहे हैं स्क्रीन्स लिखे हुए हैं, ये मेरे तीन पेज है। माई टास्क है, मेरा दूसरा पेज है ऑल द टास्क ऐसा दिखेगा मेरा, और तीसरा पेज है एडिट का। जी हाँ, आप इन तीनों पेज को एडिट कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट अभी अमेजोन ने आपको इस टेम्पलेट में तीन दिए हुए हैं, आप इसमें ऐड कर सकते हो जितना चाहे। आपके पास फीचर है ऐड ऑब्जेक्ट का, जिस पे आपको करना क्या है, आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपको कोई फॉर्म बनाना है तो आपको फॉर्म पे क्लिक करना है, आपको कोई कॉलम लिस्ट बनानी है वो करनी है, आपको बेसिकली जो भी बनाना है, आपको नंबर बनाना है, वो मेरे को एक फील्ड बनाना है, उसमें नंबर डालना है तो मैं फील्ड पे क्लिक करूंगा, तब मैं कॉन्टैक्ट डाल दूंगा। आपको ऐसे ही स्क्रीन, आपको स्क्रीन डालनी है इसके ऊपर तो आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हो। जी हाँ, अभी मैं अगर स्क्रीन पे सेलेक्ट करता हूँ तो देखो मेरे को आप नई स्क्रीन आ गई है। इस स्क्रीन का मैं नाम कुछ भी दे सकता हूँ, इस नए स्क्रीन को मैं कुछ भी, और ये मेरा दिख रहा है, ये तीनों टास्क पेजेस दिख रहे हैं मुझे, ये दिखेंगे कैसे। जी हाँ, इसके बाद आपको करना क्या है दोस्तों, इसके बाद बहुत ही सिंपल सा तरीका है, आपको व्यू ऐप्स पे जाना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप व्यू ऐप्स पे क्लिक करोगे तो आपका ऐप रेडी हो जाएगा और आपको दिखेगा कि वो दिखता कैसे है यूआई पे। आप उसको सिंपली शेयर कर सकते हो जो भी लोग यूज़ करना चाहते हो। ये बहुत ही बेहतरीन और सिंपल अमेजोन ने कर दिया है नॉन कोडर वालों के लिए। तो आप देख सकते हो मैंने वहाँ पे, मेरे पास थ्री ऑप्शन थे माई टास्क का, तो आप देख सकते हो वो सारे यहाँ दिख रहे हैं। अब मेरे को पेज स्क्रीन चेंज करनी है तो आप ऊपर देख सकते हो मेरा ऐसा दिखेगा ऑल टास्क, और ऐड स्क्रीन पे ऐसा दिखेगा। और आप देख सकते हो मैंने एक नया स्क्रीन ऐड किया था जिसका मैंने नाम नहीं दिया था स्क्रीन नेम, तो वो कंटेंट के नाम पे दिख रहा है। जी हाँ, आप ऐसे सारे देख सकते हो। आप इतना ही नहीं, आप इस पे आप इसको शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ और वो सारे यूज़ कर सकते हो। उसके लिए आपको मेंबर ऐड करने पड़ेंगे कि इस प्रोजेक्ट में टोटल कितने मेंबर्स हैं, वो सारी डिटेल्स आपको बहुत ही बेहतरीन आपको मैं नेक्स्ट वीडियोस में अपने बताऊंगा और आप खुद भी सर्च कर सकते हो क्लिक करके इस पर पीपल पे और उसमें ऐड ऑन कर सकते हो। जी हाँ, आज के लिए इतने ही दोस्तों।